हाँ जी दोस्तों, आप कैसे हैं? आप जो वीडियो देख रहे हैं, यहाँ तक पहुँचे हैं मेरे व्यूवर्स, उनकी energy मैं देख रही हूँ। अगर ट्विन फ्लेम जर्नी में है अगर आप, और सोलमेट जर्नी में है। <clears throat> ओके, वाह, क्या बात है, क्या बात है, मेरे को शफल ही नहीं करने दिए। हम्म तो गाइज़ आप लोग जो है ना काफ़ी प्रैक्टिकल हो चुके हो, काफ़ी बाउंड्रीज़ आपने अपने चारों तरफ एक बाड़ बना ली है। कोई भी नेगेटिव जो भी एनर्जीज़ हैं वो उनके उस बाड़ के अंदर, उस बाउंड्री के अंदर एंटर तो नहीं कर सकती। आपने यहाँ से जो चीज़ें सीखी हैं वो चीज़ें आप अप्लाई कर रहे हो अपने आप पर। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी energy है। अभी आप पीस में हैं, काफ़ी रिलैक्स फील कर रहे हो। आपकी फैमिली में भी यहाँ पर सब कुछ लग अच्छा चल चल रहा है। अगर किसी की फैमिली में कुछ गड़बड़ थी तो ठीक हो रहा है, ठीक हो जाएगा, क्योंकि आपका एक जो भी नेगेटिव इश्यूज़ थे, जो भी आपके इश्यूज़ थे, जो भी आपने अपने आप को हील किया या अपनी सोच से कॉन्शियसली कैसे भी हीलिंग से कैसे भी आपने हील किया है, वो चीज़ें यहाँ पर साफ क्लियर हैं कि आपका जो फेज़ है वो नेगेटिव फेज़ ख़त्म हो रहा है, नेगेटिव फेज़ ख़त्म हो रहा है आपका, जो मेरे व्यूवर्स हैं। अल्टीमेट हैप्पीनेस आपकी life में लिखी हुई है गाइस। और ये जो आप अपने पर्सन से बात करना चाहते हैं या कॉल मैसेज का इंतज़ार करते हैं, कहीं ना कहीं वो अब आप रिलैक्स हो, आएगा तब ठीक है, नहीं आएगा तब ठीक है, मैं तो ठीक हूँ, मैं तो आगे बढ़ रही हूँ या बढ़ रहा हूँ, ठीक है। आप अपनी फैमिली में भी रिलैक्स लग रहे हो और आपको कुछ ना कुछ क्लैरिटी, बहुत क्लैरिटी मिली है, कुछ ना कुछ नहीं, आपको क्लैरिटी बहुत मिली है मेरे व्यूवर्स को। तो ये जो चीज़ें यहाँ पर दिख रही है मुझे बहुत अच्छी दिख रही है, क्योंकि आपके अंदर आप चीज़ों को इजी वे में लेकर चल रहे हो, ठीक है, एक पॉजिटिव वे में लेकर चलते हो। कहीं ना कहीं कूड़े में भी आपको कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ दिख जाती है, मतलब कि इस नेगेटिविटी को मैं कूड़ा कह रही हूँ कि एक पॉजिटिविटी दिख जा रही है कि चलो इसके थ्रू उसको आप पकड़ लेते हो और फिर आगे उस नेगेटिविटी से आप बाहर निकल जाते हो, ठीक है। <clears throat> ये चीज़ें यहाँ पे बहुत अच्छे से दिख रही है। आपके सामने एक जैसे पर्दा हटा देता है ना और सब क्लियर होता है, आपको एक क्लैरिटी मिली अपनी life में, इस जर्नी में चीज़ों को लेकर समझ चुके हो आप लोग बहुत अच्छे से। बहुत ही प्यारी energy है यहाँ पर। पहले आप लोग चाहते थे कि मेरे पार्टनर से रिकन्सिलेशन हो, फिर से दोबारा बात शुरू हो जाए, फिर ये हो जाए, लेकिन आप अब रिलैक्स लग रहे हो यहाँ पे, काफ़ी रिलैक्स लग रहे हो, काफ़ी अपनी ग्रोथ कर रहे हो, काफ़ी यहाँ पर पीस में हो आप, काम हो गए हो, बिल्कुल शांत हो गए हो अंदर से कि ठीक है, ओके, ठीक है।
और काफ़ी प्रैक्टिकल भी हो गए हो यहाँ पर। गुड लक आपके साथ है गाइज। जो आपकी ग्रोथ अगर नहीं हो रही थी तो वो ग्रोथ होगी आपकी। फैमिली में परेशानियाँ थी वो ख़त्म होंगी, बिल्कुल होंगी। गुड लक आपके आगे आपका भाग्य चमकने वाला है, क्योंकि आप अपने इश्यूज़ को ही हील कर रहे हो, अपनी एनर्जीज़ को इतना प्योर कर दिया आपने, तो एक हेल्दी जो चीज़ें हैं वो हेल्दी पीपल हैं या जॉब है या जिसको भी आप अपने चाहते हैं अपनी लाइफ में एज अ विश, वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा ही होगा, ठीक है। यस, कुछ लोग अभी फ़िलहाल इस energy में हैं कि मेरे पास, हाँ देखो ये आया ही कार्ड इसलिए है कि आ, आपने, मैंने बोला ना कि आप चाहते थे कॉल टेक्स्ट, तो कुछ लोगों की energy है कि नहीं आया। कलेक्टिव होती है, सबकी energy नहीं हो सकती गाइज, तो जिससे रेजोनेट करे बिल्कुल आप ले लीजिए, जिससे नहीं करती तो कीप एन ओपन माइंड, ठीक है। बट आप गाइडेंस ले सकते हो। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये energy है, यहाँ पर, यहाँ पर मैंने क्यों दो, दो बार बोला, ओके यस। ये जो स्ट्रेस है, ये आपके ऊपर जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी का भार था, सोच का, समझ का, आप नेगेटिव हो गए थे, उन चीज़ों से आप बाहर निकल रहे हो अब। बहुत अच्छी energy है। पहले आप बहुत उदास थे, ये को फिर से आ गया, ये बाउंड्रीज आपने क्रिएट कर ली है। आपके पर्सन को भी ये क्लैरिटी मिलेगी ही मिलेगी। यस, प्लानिंग के साथ आप, आप चल रहे हो, सोच आपकी अच्छी होगी, सोच समझ के बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप चल रहे हो। फैमिली के साथ, किस फैमिली मेम्बर के साथ कैसे मुझे बात करनी है, कैसे इसको टैकल करना है, यार ये बंदा बिल्कुल मेरे को परेशान करके रखा है। तो आपको ना परेशानी नहीं होती, आपको ये समझ में आ गया कि इस बंदे के साथ मुझे कैसे बात करनी है, किस टाइप की बात इसको पसंद है, उस टाइप की बात करके आप बिल्कुल अलग हट लेते हो, आपको हर्ट नहीं होता। यहाँ पर ये energy है और आपको चलना भी यही है, ऐसे ही है, ठीक है। तो जो आप उदास होते थे, अपने पार्टनर से बात नहीं हो रही है, ये नहीं हो रहा है, तो वो चीज़ें आपके अंदर कहीं ना कहीं आप धीरे धीरे उस, उस energy को से कट हो रहे हो। यस, आप जो भी मैनिफेस्ट करोगे ना मेरे व्यूअर्स, जो आप अगर ऐसी energy में आ गए और आपको कुछ भी चीज़ अपनी लाइफ में चाहिए तो मैं लिख के दे रही हूँ, नहीं मिली तो मेरा नाम पलट देना। नाम मैंने बता दिया था। <laughs> बिल्कुल आप इस energy में आ जाओ, आपके लिए यूनिवर्स ने भंडार भर के रखे हैं, आप यूँ हाथ डालो और ऐसे निकाल लो, क्योंकि जैसी energy आप दोगे यूनिवर्स में, ऐसे ही लोग, ऐसी ही चीज़ें आप अट्रैक्ट करोगे। तो आप अगर अच्छी energy में हैं, आप बिल्कुल प्योर energy में हैं, आप बिल्कुल रिलैक्स हैं, let go वाली energy में है, नेगेटिविटी को let go करके चलते हो, तो बिल्कुल आप जो मैनिफेस्ट करोगे, जो चीज़ चाहोगे वो आपको मिलेगी ही मिलेगी। अंडरलाइन कर लो इस चीज़ को, मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है।
बिल्कुल, और इसमें कोई डाउट करने वाली बात ही नहीं है, क्योंकि यूनिवर्स आपको सब कुछ देना चाहता है जो आप चाहते हो। ये देखो बॉटम द डेक है। आप मेरे व्यूवर्स बहुत स्टक थे, लेकिन अब आपके अंदर वो समझ आ गई है, वो स्टेबिलिटी आ गई है, माइंड से, बॉडी से, सोल से आप अलाइंड हो रहे हो कहीं ना कहीं। इलेवन इलेवन का कार्ड है, ये शादी का कार्ड है, ये प्रपोजल का कार्ड है, ये एक स्टेबिलिटी का कार्ड है, ये इलेवन इलेवन का कार्ड है, ये यूनिवर्सल कार्ड है। Eleven eleven the master number of the universe. ठीक है, तो ये जो खुशियाँ हैं ये आपकी लाइफ में आ रही हैं गाइज, अगर आप इस energy में और आप हैं इस energy में तभी तो ये energy आई है। आपका इस कंफ्यूजन से दूर होते नज़र आ रहे हैं। आप इस, इस ये जो आप स्टक थे, ना दिल से सोच पा रहे थे ना दिमाग से सोच पा रहे थे अपनी लाइफ में कैसे बढ़ना है, क्या करना है, फैमिली में आपके पर्सन से आप बहुत स्टक हो गए थे, लेकिन कहीं ना कहीं आपको क्लैरिटी मिल रही है और ये क्लैरिटी आपको बहुत हेल्प करेगी गाइज। ठीक है, एक कार्ड और ले रही हूँ मैं ओवरऑल आप लोगों के लिए। यस, आप थर्ड पार्टी जो भी है आ, आपके बीच में, हाँ यहाँ पर थर्ड पार्टी तो है ही आपके बीच में। तो आ, अगर आप किसी कार्मिक से मैरिड हैं आ, मेरे व्यूअर्स, तो वहाँ पर क्या है कि आपके पर्सन भी आपकी तरफ थोड़ा सा आ, कहना चाहिए पोलाइट हो गए हैं, एक तरह से उनका नरम से हो गए हैं, उनका दिल आपके लिए अच्छा सोचता है। ठीक है, अब आपके बीच में इतनी लड़ाई झगड़े नहीं होते हैं। हो सकता है आपके जो सोलमेट हैं वो आपसे रिकन्सिलिएट करें, रिकन्सिलेशन की energy है। ठीक है, आप बहुत वेट कर रहे थे कि मेरे सोलमेट मेरी लाइफ में आए, लेकिन वो आएंगे, बट आपको कहीं ना कहीं अभी सोच समझ कर आगे चलना है। एक सेकेंड गाइस, यस, हाँ ये कार्ड आया है थर्ड पार्टी का, कहीं ना कहीं यहाँ पर है। आप जो हैं अपने पर्सन को भी अच्छे से रखना चाहते हैं, प्यार से रखना चाहते हैं, थर्ड पार्टी से भी बनाकर रखना चाहते हैं। थर्ड पार्टी है बीच में, कहीं ना कहीं चैलेंजेस हैं, आप वेट कर रहे हो अपने पर्सन का, लेकिन आप इक्वल गिव एंड टेक देना चाहते हैं अपने पर्सन को। बीच में ये है थर्ड पार्टी, तो आप भी ये सोचते हो कि चलो थर्ड पार्टी है तो कोई बात नहीं, और जैसे चल रहा है ऐसे चलने दो, जब जब क्या कहते हैं ईश्वर की मर्ज़ी होगी तो ये चीज़ें हट जाएंगी। ठीक है, आप एक हैं डिवाइन फेमिनाइन, यस, आप एक इस energy में आ रहे हो गाइस, बिल्कुल होगा। ये तो है, ये अभी क्या आया है यहाँ पर, king of pen, king of sword and queen of sword. तो यहाँ पर एक्साइटमेंट में मेरे से कुछ, मेरे मुंह से ना कुछ का कुछ निकलने लगता है, तो जज मत करना। देखो आप एक्शन के मोड पे हैं फ़िलहाल, हर चीज़ आप चाहते हैं कि आप रेस्ट मोड पर भी हैं, आपके पर्सन भी रेस्ट मोड पर है, आप एक नई शुरुआत करना चाहते हैं लाइफ में, आप बहुत अच्छे से अपनी इंट्यूशन पर काम कर रहे हो, लेकिन आपने एक बाउंड्रीज़ भी क्रिएट की है तो आपके पार्टनर ने भी बाउंड्रीज़ क्रिएट कर रखी क्योंकि आप नेगेटिविटी को अपनी तरफ आने नहीं दोगे बिल्कुल भी। इस आपकी लाइफ में अबंडेंस आ रही गाइस, आपकी ग्रोथ होगी, आप किसी भी कहीं भी किसी भी फील्ड में आप करना काम करना चाहते हो, जो भी है आप अपने आप से पूछो कि क्या करना चाहते हो, उसमें आपको तरक्की मिलेगी, आपको सफलता मिलेगी, सक्सेस मिलेगी। क्योंकि थोड़े बहुत आपके जो चैलेंज चैलेंजेस हैं, या आपके फैमिली मेम्बर है या आपके ऑफिस में ये भी है, थर्ड पार्टी को छोड़ो, ये भी है कि थर्ड पार्टी तो जो होगी होगी, वो तो निकलेगी ही निकलेगी, वो भी है आपके साथ एक चैलेंज। दूसरा चैलेंज ये भी है कि कहीं भी आप काम कर रहे हो, वर्क में, वर्क फील्ड है आपका कोई भी, उसमें भी आपको जो कलीग्स हैं, जो भी आपके साथ वाले हैं, आपको परेशान करते थे, वो भी अब आपको कॉपरेट करेंगे, वो भी आपके साथ हेल्प करेंगे आपकी, ठीक है, वो भी आपके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे, उनका बिहेवियर आपके साथ चेंज हो रहा है, वो भी आपको जितना आप उनके लिए करते हो वो भी आपको देंगे, क्योंकि इस यहाँ पर है टेम्परेंस, यानी कि लाइफ में आपकी खुशी आएंगी, लाइफ में आपके बैलेंस आएगा हर एरिया में। तो यहाँ पर ये बहुत अच्छी energy है आपकी। आपको बस क्या करना है, प्रोटेक्शन में रहना है, वेट नहीं करना है, पेशेंस से आपने टाइम को काटना है और नेगेटिव एनर्जीज यानी कि इमोशनली अगर आप ड्रेन हैं, लॉस में हैं, तो उस चीज़ से आपको बाहर निकलना है, ठीक है। बस आपको ये काम करना है। ये अल्टीमेट हैप्पीनेस आपकी लाइफ में लिखी हुई है, सूरज आपकी लाइफ में है। और ये ये जो एट ऑफ वॉन्ड्स है ना, यानी कि कर्मा, यानी कि जो आप काम कर रहे हो, ये रिकन्सिलिएशन का कार्ड भी होता है, ये काम करने का भी, जो जिस फील्ड में आप काम करोगे वो आपका काम होगा ही होगा। और बहुत स्पीड से आपकी जर्नी आगे बढ़ रही है, बहुत स्पीड से आपकी जो हीलिंग हो रही है, जो आपकी इश्यूज़ हैं वो हील हो रहे हैं और आप ग्रोथ की तरफ बढ़ रहे हो, इसका मतलब ये भी है। और लास्ट में है not the least wheel of fortune, बिल्कुल गुड लक आपके लिए इंतज़ार कर रहा है, आपका भाग्य बैठा हुआ है कि भाई मैं बैठा हूँ, आ जाओ फटाफट, आपकी तरक्की होनी ही होनी है। ओके, डिवाइन एडवाइस भी ले लेती हूँ, यूनिवर्सल एडवाइस भी ले लेती हूँ मैं, क्या आपके लिए आता है। फेयरी क्लाइमेक्स अप्रोचेस, जो भी एंजल्स हैं, जो भी आपके आसपास गार्डियन एंजल्स हैं, जिससे भी आप डील कर रहे हो अपने शक, शक्तियों से, दिव्य शक्तियों से, एंजल्स से, वो आपकी हेल्प करने के लिए बिल्कुल आपके लिए रेडी हैं। I sorry a time to give rather than take, बिल्कुल आपको सोल पर्पस करना है। आप सोच रहे हो विक्टिम कार्ड प्ले नहीं करना है, आपको विक्टिम मेंटेलिटी से निकलना है और आपको जिस लिए आपको इस जर्नी दी गई है उसमें कदम रखना है। सोल पर्पस में देखो अपना क्या करना है और एक्शन मोड पे रहो। Luck is on your side, और क्या बोलूँ, luck is on your side. Yes guys, luck is on your side. Emotions are running high, बिल्कुल उन पर कंट्रोल करो आप। अच्छे आ, क्या कहते हैं, अति हर चीज़ की बुरी होती है, दिल को अच्छा रखो, बट आप इतना मत इमोशनली हर्ट हो या इतना इमोशंस अपने अंदर मत लाओ कि आप या तो रो पड़ो या आप लो energy में चले जाओ, तो बैलेंस करके चलो। ये है आपकी रीडिंग मेरे व्यूवर्स की। अभी के लिए इतना ही। Thank you, take care, bye.